नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिंटू कुमार और मैं इस समय मौजूद हूं सियाराम दास आश्रम में, जो कि 20 मार्च को सियाराम दास बाबा का विशाल मेले का आयोजन किया जा रहा है। उसको लेकर काफ़ी समय से तैयारियां मेला कमेटी के द्वारा चल रही हैं। इसको लेकर हम राष्ट्रीय मंत्री योगी सेना मोहनदास महाराज से आज विशेष चर्चा करेंगे कि मेले को लेकर किस तरह की तैयारियां हैं और मेले को लेकर क्या विशेष रहेगा। महाराज जी, सबसे पहले स्वागत है आपका कि मेले को लेकर किस तरह की तैयारियां हैं।
मेले को लेकर आश्रम की कंप्लीट तैयारी हो गई है, जो ढाई तीन महीने से तैयारियां चल रही थी। और जैसे कि रंग रोगन, कलर पेंट, हलवाई टेंट, डेकोरेशन, फूल डेकोरेशन, लाइट डेकोरेशन और सजावट वगैरह कंप्लीट हो गई है। जैसे कि कलाकारों को भी बुक कर दिया गया है प्रोग्राम के लिए। और मैं बता दूं आपको कि उन्नीस तारीख को रामायण पाठ व हवन होगा और जैसे कि बीस तारीख को भंडारा होगा बारह बजे से, जो सुबह रामायण पाठ समापन होके उसके बाद में बारह बजे भंडारा स्टार्ट हो जाएगा। और सभी लोग श्रद्धालु बाहर से आ रहे हैं और भक्तगण हैं जो ग्राम जनता नारायणपुर के सानिध्य में विनीत जो पूरी जनता के द्वारा ही मेला भरा जा रहा है। और उनतीसवां मेला है जो महाराज जी हैं अपने गुरु जी श्याम सुंदर दास जी, वो भी सब भक्तों को दर्शन देने के लिए सब लोग आ रहे हैं। और जो दादा गुरु जी हैं मेरे, जो मणिराम दास जी, वो भी आ रहे हैं उन्नीस तारीख को। लगभग साधु सभी संत आ जाएंगे सब लोग कार्यक्रम में। और रात्रि शाम जागरण रहेगा। और दिन में जैसे मासी हैं, जो जयराम मासी जी हैं, राजेश मासी जी हैं और रोशन जी मासी जी हैं जो बडाना की बाल है, और राजेश मासी जी हैं बिलाली से, और जयराम मासी जी हैं ठेकलोक डाणी से। और जो रात्रि कलाकार हैं जो सेवता शर्मा जी हैं ज्ञानपुरा से, और अलवर म्यूजिक ग्रुप है, और मनोज गुप्ता मालाखेड़ा से, कपिल शर्मा जो बानसुर से हैं, कपिल वैष्णो जी, और इंद्राज जी सैनी नारायणपुर से, जीतू सैनी जी हैं जो थानागाजी से, नंद किशोर जी हैं, राजेश है और हनुमान जी हैं और कृष्ण जी हैं। तो ये रात्रि कलाकार हैं शाम जागरण। और जो भी स्थानीय कलाकार जो भी होंगे, जो भी भजन की प्रस्तुति देना चाहेगा, सबको टाइम दिया जाएगा भजन गाने के लिए मौका एक एक।
तो महाराज जी बता रहे हैं कि मेले को लेकर जो तैयारियां थी, रंग रोगन है, सजावट है, हलवाई भंडारे वगैरह का जो कार्यक्रम है, वो तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। और ये बता रहे हैं कि 19 तारीख को रामायण पाठ का शुभारंभ किया जाएगा। 20 तारीख को सवा ग्यारह बजे से मासियों का कार्यक्रम रहेगा, नेहड़ा कार्यक्रम जो कि जयराम ठेकला और उनके साथी कलाकार हैं उनके द्वारा किया जाएगा। उसके बाद सवा बारह बजे से भंडारे का कार्यक्रम किया जाएगा। देर शाम बैंड वादन के साथ आरती की जाएगी और आतिशबाजी यहाँ पर मंदिर परिसर में की जाएगी। उसके बाद देर शाम, देर रात्रि को शाम जागरण है, उसमें स्थानीय कलाकारों से लेकर बाहर तक के कलाकार रहेंगे, जहाँ पर काफ़ी साधु संत भी यहाँ श्री श्री श्याम सुंदर दास जी महाराज जो यहाँ पहुँचेंगे, उनके मोहनदास जी महाराज के जो दादा गुरु हैं मणिदास जी, वो भी यहाँ मंदिर में पहुँचेंगे। और ये बता रहे हैं कि लगभग तीस से पैंतीस हज़ार जो श्रद्धालु हैं उनके लिए भंडारे का भी यहाँ विशेष व्यवस्था की गई है। आतिशबाजी का कार्यक्रम यहाँ किया गया है। तो काफ़ी समय से तैयारियाँ चल रही थी, तो आखिरकार वो पूरी कर ली गई हैं। हमारे साथ श्रद्धालुगण भी मौजूद हैं, ये भी कुछ मेले के बारे में कहना चाह रहे हैं। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम सुआलाल सैनी है और मैं नारायणपुर का रहने वाला हूँ और मैं जिला सचिव भ्रष्टाचार निरोधक भी हूँ। और यहाँ पे बाबा का मेला होता है और बड़े बड़े दूर दूर से लोग आते हैं और बीस तीस चालीस हज़ार लोग आते हैं और भंडारा प्रसाद लेते हैं और प्रोग्राम भी बहुत अच्छा होता है और रात को श्याम जी का जागरण होता है और दिन को ठेकला जी यहाँ पे प्रोग्राम करता है और बाबा के क्या नाम में इतना ज़ोर से भीड़ होती है, भंडारा चलता है और जी मंगत कोई माँगता है उसकी इच्छा पूरी होती है।
अपन अगर बात करें मेले को लेकर, क्या विशेष रहेगा मेले में, थोड़ा सा बताएंगे?
मेला बहुत अच्छा बढ़ता है और बाबा के के नाम में चरणों में <clears throat> यहाँ की समाधि है बाबा की। यहाँ भगत लोग आते हैं, मंगत मांगते हैं, उनकी इच्छा पूरी होती है और मनोकामना पूरी होती है और मैं यही कहना चाहूँगा।
तो आप देख सकते हैं हमारे साथ एक श्रद्धालुगण भी था, ये भी अपनी बात इन्होंने रखी है। ये बता रहे हैं कि मेले में जो विशेष जो बात है वो संतोष दास जी महाराज और सियाराम दास जी महाराज की जो समाधि है वो आकर्षण का केंद्र है। यहाँ पर भक्त लोग आते हैं और समाधि पर धोख लगाकर मन्नत मांगते हैं और बाबा उनकी मन्नत है वो पूरी करता है। ये यहाँ का जो आकर्षण का केंद्र है, यहाँ के जो श्रद्धालुगण है यहाँ पहुँचते हैं। कैमरामैन मुरारी मीणा के साथ मैं बिंटू कुमार, देखते रहिए bintu ki nazar.